आज की वीडियो के अंजर हम कंपिटल सीफटी करने वाले हैं और बहुत मज़ेदार सी हम चीज़ सीखेंगे इस टूटोरियल के अंदर और स्लाइडिंग मेशिंग की टेक्निक को भी सीखेंगे तो आपने लास्ट तक वीडियो को देखना है और अगर आप वीडियो पसंद आए तो इसको जरूर लाइक कर देना और चैनल को अगे आपर रखेंगे और इसकी जुमेटरी को हम इंपोर्ट कराएंगे जो के मैं जो के मैंने मैं अपने डिस्क्रिक्शन के अंदर अटेच कर दूँगा वहां से आप इसको ले सकतने हैं तो यह हमारा डिजाइन मॉडलर खुल चुका है और ओपन हो चुका है और इधर हम इसको जनेरेट कर देंगे तो हमारे पास के ब्रेट्स जनेरेट हो गया है हमें करना क्या है हमें स्कैच लेना है इसके लेते ही हम इसके computational fruit domain को बनाएंगे जो के हम हर वीडियो के अंदर हम सीखते हैं दो circle बनाएंगे dimension इसके units को हम change करेंगे mm के अंदर और इसको हम लेंगे 199.99 और इसको हम ले लेंगे 350 ठीक है इधर से जाके हम surface from sketches at frozen generate एक और हम sketch लेंगे इसी तरह surface from sketches at frozen ठीक है अब हमारे पास parts कितने हो गए 5 impeller के blade और 8 जो हमें हमारे पास diffuser के blade और एक ये वाला और एक ये वाला surface तो 2 15 होगा ठीक है अब हमें करना क्या है कि हमें अब generate करना है हमें अपने computational flow domain को तो किस तरह करेंगे boolean की command लेंगे subscribe target body ठीक है इसी तरह हम या पर भी एक boolean all लेंगे target body जो होगी हमारी ये वाली होगी है और ये वाली ठीक है यहां हम ये करेंगे खता मुझे सब्सक्राइक होगी है तो इसके लिए हम ये वाली टार्गेट बॉडी और ये नो प्रिजर टूल बॉडी क्योंकि हमें ये चाहें नहीं है इस वज़े से अब ये हमारा computational fleet domain तैयार होगे है अब हम चलते हैं मैशिंग की तरब ये हमारे मैशिंग का जो विडो है वो खोल चुकी है और हम यहां करते हैं मैश जणरेट कर देते हैं तो ये बिलकूल Unstructured से Mesh हुई है हमारी तो अब हम यहाँ क्या करेंगे कि हम यहाँ पर Method Automatic Method लगा देंगे दोनों तरफ दोनों बोडिस पर और यहाँ पर हम कर देंगे Triangles और हम इसको Generate कर देंगे और यहाँ पर हम जाके इसको कर देंगे Find इसको हम Find कर देंगे और यहाँ जो मैक्सिमम जो साइज दिखावाए Units को हम Millimeter कर देंगे यहाँ जो मैक्सिमम फेस साइज दिखावाए उसको हम कर देंगे 10 Millimeter तो हमारे Mesh हो चुकी है Mesh Generate हो चुके है Find से Mesh हो गए इसके अंदर आप यह भी कर सकते हैं कि यह जो Blades हैं इनके करीब आप Fine Mesh और ज्यादा चोटे Mesh बना दें तो हमारे Results और ज्यादा अच्छे हो जाएंगे Accurate हो जाएंगे Precise हो जाएंगे हम यह भी कर सकते हैं लेकिन अभी हम फिलाल Simplicity की जानिब जाएंगे हम सिर्स करना सीख रहे हैं इसको किसरा करता हैं अब हम Name Selection देंगे इसको हम Outlet दे देंगे Outlet इसको हम Inlet दे देंगे और इन Blades को Control की मनदद से Select करके करोली इसको करना सीखड wellness मदद़ के आई चेंगे क्यूंग्स मयाद्स क्यूंग्स अ ऑ universities किस्वेंपनक क्यूंग पहाँ झाल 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 यहां पर भी सेलेक्शन कर रहेंगे दिफ्यूजर ठीक है अब हम चाहरे हैं कि यह एक अलग बॉड़ी है और यह एक अलग बॉड़ी है तो यहां पर एक एडिशनल हमें नेम सेलेक्शन देनी होगी हम इसको करेंगे सबसे पहले हाइट और इधर जाके इसकी जो इनलेट होगा जो डिफ्यूजर का इनलेट होगा इसको हम देदेंगे इंटर फेस का नाम और जो रोटर का जो आउटलेट होगा उसको उसके भी हम उसको भी नाम देदियेंगे, इंटर्फेस इंटर्फेस बढ़न का नाम देदियें, ठीक है, तो अगर हम देखें, शो बॉर्डी, यह ईंटर्फेस 2 है और यह इंटर्फेस 1 है, ठीक है, अंदर यह दू झोपे हैं, ऐ reasons why you can see this, को इंसिडेंट हुआ है यह आपस में अब हम एक और नेम सेलेक्शन देंगे इसको देंगे कि अब फुल्ट रोटर का नाम और इसको नाम देंगे अब पुल्ट के सिंग का नाम तो कितनी होगी आउटलेट हो गया इनलेट हो हो गया इस इंपैलर हो गए और इस इफ्यूजर हो गए यह कितने 24 हैं और यह 15 हो ठीक है दोनों से हैं सही है और इंटरफेस वन इंटरफेस्टू फ्लूड रोटर फ्लूड के से यह हमारी हो गई मैंशिंग कंप्लीट अब हम जाएंगे अपडेट कराके अपने फ्लूड की तरफ यह हमारी फ्लूड का जो सॉलवर है वो फुल गया है अब हम यहाँ पर सबसे पहले जनरल के अंदर हम देखेंगे हमें क्या चीज़ करनी है तो प्रेशर बेस्ट सही है ठीक है टाइम अच्छा है यहाँ पर रखना हमें ट्रांजियन ठीक है और यहाँ चेक करेंगे यहाँ पर यह बता रहें कि अनसा अनसाइंड इंटरफेस डिटेक्टिट इप इंटरफेस 11 जो इंटरफेस वन और फू है ना हमारे वो जो है हमने असाइंड नीडिये अभी उनको बताया नहीं कि यह किसके साथ जो है अटेश्मेंट इसकी तो पर मैश इंटरफेस में हम जाके क्रियेट कराके इस इंटरफेस को इस इंटरफेस के साथ क्या करा देंगे अटेच करवा देंगे और इसका नाम इंटरफेस बन का नाम स्कूर देंगे ठीक है और क्रियेट करा देंगे और मॉडल्स के अंदर हम जाएंगे इधर के एपसल रिजल्टस होंगे तो इधर हम चाहते हैं कि यह वाला मॉडल यूज करें है इनहेस्ट वाल्ट्रीटमेंट ताके हमारी वाय प्लेस थियोरी जो है वह एफेक्ट ना हो तो इसके अंदर पहले से ही इसमार्डल के अंदर पहले से ही अठड उसकी कॉम्प्रोमाइजिशन होती यह वाई प्लस तो इस वजा से इन्हेस्ट वाल ट्रीट्मेंट ठीक है ओके मटेरियर्स के अंदर हम जाके लिए डेटाबेस करा डेंगे व्रbility क्लोश्ट साइल सोन धनिशन अच्छा जो जो शमेंट कर देंगे एक से Constitution क्रेंगे पर में क्लोंए क् workplace हमारे रूट आ यह दूर रहा होगा कि यह रूटेट कर रहा होगा तो इसके लिए आपर यह पर युनिट्स प्रोवाइड करेंगे एंगुलर आर्पीयम में एंग आर्पीयम यह आगे 1700 पिलस के निशान के साथ देंगे यानि कुछ भी निशान नहीं दें पॉजिटिफ होगी तो यह मतलब क्या होगा कि यह गांटर क्लॉक्वाइज पॉजिटिफ होगी तो तो हमने इसको कर दिया स्पीड रोटेशनल विलॉसिटी ठीक है ओके कर दाएं अच्छा इधर हम जाएंगे इसको मोविंग मॉल होगी हमारी डूटेशनल होगी रिलेटिव एजट्सेल जोन रिलेटिव होगी तो सवज़ा से यहां पर जो स्पीड होगी वह जीरो होगी ठीक है इंपैलर के ब्लेट्स में और रोटर में ओके कर देंगे और डिफ्यूजर वही स्टिशनरी होगा और प कोई भी प्रेशन नहीं देंगे अपनी तरफ से क्योंकि यह खुद ही जिनरेट करेगा प्रेशर और वो जो के हमें पता है हमारी रिजर्ट्स जो हमें बताएंगे वो क्या होगा नेगेटिव प्रेशर जनरेट करेगा ताके सकीं जो वाटर हो सक होजा सके ठीक है और जो ह है हम यह जो बाल है यह मुविंग होगी यह वही इंटरफेस वाल होगी रोटेशनल होगी ठीक है रिलेटिव टॉड्जसंस और यह स्टेशनरी होगी ठीक है इंटरफेस टू है इस वजह से क्तिंगे अब इस सर्थमप्ध करा देंगे इन लेट से पाइब्स है का बड़्क मेथोड हम यहां पर कर देंगे कपडि और कि यहां हम करेंगे second order second order second order अब बागी सब वैसा कर वैसे रहने देंगे सॉलिशन इनिशालाइज़ेशन में जाएंगे hybrid इनिशिलाइज कर देंगे अच्छा यह जो प्रावलम आ रहा है यह मैशिंग के वज़ा है आप बहुत ज़्यादा find कर दें अपने results को अपने मैशिंग को तो यह और ज़्यादा residuals नीचे की तरफ चलिए ठीक है और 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 से अबरी टाइम रन केलकुलेशन और यहां करेंगे 0.01 एक टाइम स्टेप होगा नंबर ऑफ टाइम स्टेप 20 रख देंगे और मैक्सिमा मैट्रेशन होंगे 50 आप ज्यादा भी कर सकते हैं मैं अभी इतना चेक करके दिखा रहा हूं आपको और क्योंकि यह सी लेर्निंग के तौर पर कर रहा है तो इस वज़ाए से कि महँआ टुम्द आपको और ज्यादा मैं करने बपर रखेंगे अपने जो मैशींग को है मैशेंग और ज्यादा करें जैसे मैंने टैन म Catalunya मिलीमेटर रखा था ईपार कम करें आप मिली देखेंगे यह थाउजन तक जायक है सवजह से 400 वह भी थाउजन तक जायक आप ज्यादा भी कर सकते हैं हो ठNT कर सकते हैं चलिए जी अब हम चलते हैं अपने ज़़ मुद ञाने जो हमारा हम tää्म किसी अच्ट bisa संटीफिव करने में होता है वो यह होता है कि हमारे इनलेट पर प्रेशर काम होगा और प्रेm आकुए हैं पर फेसिट दिश सिंदर यहां पर हम पेसिट एबरेच के तरफ आजाए और और स्ताइक प्रेशर होगा और ये रूटेट कर रहा है और वाघि राट वहाट ay तो absolute pressure ले लेंगे और हम ले लेंगे क्या inlet तो compute करेंगे हमारे यह pressure और outlet पर pressure हम देखेंगे तो क्या आएगा चेक करते हैं जो कि यह आ रहा है तो ठीक है इसी तरह हम चलेंगे कि दिखेंगे हैं यह रहा है और पर के लिए डाम डाम प्रसटी जाधा होगा इस वज़ासीटी पर भी डिपेंड करता है और हम लेट पर हमारी क्या होगी 12 होगी और आउत्लेट पर हमारी विला सिटी क्या होगी तो यह भी हमारे डिजल्ट को वरिफाय कर रहा है ठीक है और हम क्या चेक कर सकते हैं कि अब भी पोस्ट के अंदर हम इसकी वीडियो बना सकते हैं और ज्ठीच चर सकते हैं कॉंटॉर्ट देख सकते हैं कॉन्टूर्स हम लेते हैं इसके प्रेशर कॉन्टूर्स हम ले रहें तो इस तरह कि हमारे कॉन्टूर्स बने बिलेट्स पर हमारे प्रेशर बहुत जादा है और डिफ्यूजर के बाद भी हमारे प्रेशर जादा है इसकी हम चेक करते हैं किस तरह से हमारे ये बताएगा तो देखें किस तरह हमारे ये रिजर्ड्स हमें शो कर रहे हैं और एक और चीज़ हम जिस विलासिटी हम चेक कर सकते हैं विलासिटी क्या है आप आप ये इस तरह के विलासिटी के कॉंटूर है इसकी विडियो भी हम चला के चेक कर सकते हैं तो ये हमें मुवी दिखा रहा है हमें किस तरह से रिजर्ट्स वह हो रहे हैं वैरियेबल हो रहे हैं क्योंकि ट्रांजियंट इसविज़ा से वैरियेबल इसके अंदर वैरियंस तो आएगी ठीक अलगे तो हम इस विडियो को से भी कर सकते हैं से जो यह यहां से इस रीपीट फॉरेवर को हटा देना और यहां पर रिपीट के ओप्शन को को टूमर्ट वुटाइम्स ब्रता हैं आपको रिपीट करनी हो आप यह भी कर सकते हैं और इसको आप जो format देना चाहें वो भी दे सकते हैं जैसे मैं MPEG 4 दे दूँगा और इसको प्ले कर देंगे जैसे प्ले कर देंगे तो यह वीडियो सेफ होना शुरू हो जाएगी ठीक है जितनी मरतबा यह प्ले होगी जितनी मरतबा यह कॉंट्रोर्स बनेंगे उतनी मरत वैसी ही वी इसकी पहले से बनाई गी है प्रेशर के पॉंट्रोर्स हैं और यह आपके विलॉसिटी के पॉंट्रोर्स प्रेशर के पॉंट्रोर्स दोनों आगे हैं दोनों बनके सेफ हो चुके हैं तो आपको यह वीडियो पगर पसंद आई है तो इसको लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को अगली वीडियो में लगा दो हूं इंशाल्ला